इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Kaya hair natural scalp detoxifying tonic एक उन्नत स्कैल्प और बालों को पोषण देने वाला फॉर्मुलेशन है, जो तीन प्राकृतिक सक्रिय पदार्थों हिबिकस, अदरक और प्याज की शक्ति से समृद्ध है, जो बालों के रोम को पुनर्जीवित करने और बालों के विकास को बढ़ावा देने में मदद करता है। इसमें प्राकृतिक सेलुलर ऑक्सीजन बूस्ट तकनीक है, जो खोपड़ी के सूक्ष्म संचलन में सुधार करने में मदद करती है, जिससे आपको स्वस्थ दिखने वाले बाल मिलते हैं। टॉनिक में काली मिर्च और इंगा अल्बा की छाल के अर्क का प्राकृतिक मिश्रण भी शामिल है, जो खोपड़ी के प्राकृतिक स्वास्थ्य को बहाल करता है और इसे आगे के नुकसान से बचाता है। यह अनोखा पीएच संतुलित फॉर्मूला सल्फेट्स, सिलिकॉन और पैराबेन्स से मुक्त है। ये स्कैल्प को हाइड्रेटेड और पोषित रखने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, प्राकृतिक रूप से स्वस्थ खोपड़ी के लिए स्वस्थ दिखने वाले सुंदर बाल देना। दो, यह आपका नियमित सीरम नहीं है, बल्कि तीन प्राकृतिक सक्रिय पदार्थों हिबिकस, अदरक और प्याज की शक्ति से समृद्ध एक उन्नत स्कैल्प टॉनिक है, जो बालों के रोम को पुनर्जीवित करने और बालों के विकास को बढ़ावा देने में मदद करता है। तीन, इसमें प्राकृतिक सेलुलर ऑक्सीजन बूस्ट तकनीक है, जो खोपड़ी के सूक्ष्म संचलन में सुधार करने में मदद करती है, जिससे आपको स्वस्थ दिखने वाले बाल मिलते हैं। चार, काली मिर्च और इंगा अल्बा की छाल के अर्क से बने प्राकृतिक मिश्रण से समृद्ध, जो सिर की त्वचा को आराम और हाइड्रेट करके संतुलित करता है, जिससे बालों के समग्र स्वास्थ्य के साथ साथ चमक में भी सुधार होता है। पाँच, अनोखा पीएच संतुलित हल्का फॉर्मूला। छह, कोई सल्फेट नहीं, कोई सिलिकॉन नहीं और कोई पैराबेन्स नहीं। सात, Kaya Hair Naturals, प्रकृति द्वारा कल्पना की गई, विज्ञान द्वारा तैयार की गई। आठ, त्वचा विशेषज्ञों द्वारा फॉर्मूला पर शोध और विकास किया गया है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।